आज ग्वालियर में प्रदेश में भ्रस्ताचार को बड़ावा देने वाले सरकारी सिस्टम के खिलाब ग्वालियर हाई कोड की दो सक्त टिपनी हुई हैं ये टिपनियां साशन और प्रशासन को आइना दिखा रही हैं ग्वालियर हाई कोट की पहली टिपनी नर्सेंग घोटाले को लेकर की है हाई कोट की ग्वालियर खंड पीट ने नर्सेंग की परिक्षा पर लगाई रोक को बरकरा रखने का फैसला किया है जस्टिस रोहित आर्या और जस्टिस सत्यंद कुमार सिंग ने सुनवाई के दौरान MP Medical Science University के कॉलेजों के बैक डेट से संबदता देने को लेकर नाराजगी भी जताई है साथी सरकार से गंभी सवाल भी पूछे है दरसल सरकार और नर्सिंग कॉलेजों ने परिक्षा पर रोक हटाने की अपील की थी और इसके लिए स्टुडेंट के भविश्य का हवाला दिया था हाई कोट की बैंच ने सरकार की उड़ से पेश हुए अदिवक्ता प्रशांत महादिवक्ता प्रशांत सिंग से पूछा कि जब कॉलेजों की मानिता को लेकर सी बी आई की जाच चल रही थी फिर छात्रों को परिक्षा में बिठाने की मन्जूरी आपने कैसे दे दी बैंच ने फटकार लगाते हुए कहा कि हम हैरान है कि कैसे कैसे लोग सरकार चला रहे है जिनको आम लोगों के स्वास्त की बिलकुल भी चिंता नहीं है हाई कोट की बैंच ने ये भी पूछा कि जब सरकार के पास कोई रिकॉर्ड नहीं है तो फिर बीस हजार बच्चों को किस तरीके से बैक्टेट में परिक्षा में बैठने की अनुमत ही दी गई मामले की अगली सुनवाई 25 अप्रेल को होगी हाई कोट ने इसी दिन सरकार और प्राइबेट कॉलेजों को दस्तावेज पेश करने को कहा आपको बता दे कि हाई कोट ने 27 फर्वरी को नर्सिंग परिक्षा पर रूक लगा दी थी इसमें प्रदेश के सौ से ज़्यादा नर्सिंग कॉलेजों के करीब सबालाक शातर पर भावित हो रहे है खास बात यह कि इन कॉलेजों को 2019 बीस 2021 की मानिता जबलपुर मेडिकल इनिवस्टी ने इसी साल जन्वरी में दी थी जबकि विश्विद्याले अदिनियम से स्पस्ट कहा गया है कि सत्र की मानिता को चीटीन और चार साल बाद नहीं दिया जा सकता बावजूद इसके नर्सिंग कॉलेज संचालकों ने मेडिकल इनिवस्टी से साथ गाठ कर ये मानिता हासिल कर ली थी सुनिए वकील मौधा ने क्या का नर्सिंग परिच्छाओं को लेकर के मैने मानिय उच्चिनेले के समक्ष जो एक पिटिशन दायर करीजी पी आईयर उसमें जो है बहुत समय से गवर्मेंट चार ही है कि इस्टे जो उसमें लगा हुआ है वो वेकेट किसी ने किसी प्रकार से हो जाए लेकिन चुके मामला की गंबीरता इतनी जादा है कि उसमें किसी भी प्रकार से इस्टे वेकेट नहीं किया जा सकता मानिय उच्चिनेले दौरा विल्कुल सब्दों में माधवक्ता साब से पूछा गया है कर माधवक्ता साब वो पसमें डारेक्ट उपस्तित हुए थे इसका आधार पर इनने आपने मानेता दिये इसका हवाला आप जो है केबल एफीडेट देने वरस्यमात्र से काम नहीं चलेगा आप इसके समक्ष हमारे माननी नहीं चिनले कि समक्ष आपको कागज और डौकुमेंट्स प्रस्तित करने पड़ेंगे कि किन दस्ताविजों के आधार पर आपने मानने ता प्रा रक्ष रखते हुए जारी की गई है कि इसमें करेंद बीस हजार बच्चें इसमें समिलेते हैं जिनकी प्रवावत है जो कहीं इंप्रिक्षा होने जा रही थी और घष लापरवाई थी उन्यवर्सिटिटी और आई एंसी वगयरां की इस कि क्या ये एक्जाम होना इतना जरूर ही है या लोगों के स्वास्थ से ज़्यादा बढ़ करके है तो कि ये लोग अगर बिना पड़े लेके बिना पूरे कागज की तरह केवल डिग्री भर लेकर के चले जाएंगे तो ये पूरे संपूर बारत वर्स में जाकर के अपनी पाए देंगे लगवर लगवर 85% जो पेसेंट जाते हैं पेसेंट जो जाते हैं उनका 85% टीटमेंट कहीं न करी इन नर्सिंग स्टाप के वलबूते पर ही वहां पर सर्वाइब करते हैं अगर यहीं लोग पड़े लेके नहीं होंगे इनको बीपी और सुगर्त करना नहीं हैं तो आखर में किस प्रकार से लोगों का इलाज कर पाएंगे तो इनको इनके एक्जाम आखर पर क्यों होना चाहिए है वह एक्जाम जो है जहां तक है माननी उच्चिनाल ने कह जब तक आप हमें डॉकुमेंट्स के आदार पर संतुष्ट नहीं करेंगे तब तक हम इसम में और उसमें नहीं है अगली तारीक इसमें 25 तारीक फिक्स की गई है और करीबन करीबन साड़े मारा दो दो पच्छी दो तीसका टाइम जो इसमें फिक्स किया गया है तो माधवक्ते साब को द्वारा से बुलाए कि आप धाई वज़े विलकुल 25 तारीक को उपस्तेतों औ नहीं था कि द्रश्टी में नोगे जो इसका काम समय जो है और इसमें इन्वेस्टिगेशन और सारी चीज़ें बढ़ती चली जाएंगी प्याइव में हाई कोट ने टिपनी करते हुए कहा है कि यह वो बच्चे हैं जिन्होंने परिक्षा के नाम पर फॉर्म तो भरा लेकिन कॉलेज नहीं गए एक मरीज का असी प्रतीशत खयाल सिर्फ नर्सिंग स्टाप रखता है जिन चात्र को नर्सिंग के बारे में पता नहीं है वो मरी इस का इलाज क्या करेगा इस टिपनी के बाद हाई कोट की खंट पीट ने महादिवक्ता प्रिसांत सिंग से गंभीर सवाल किये हाई कोट की बैंच ने पूछा कि क्या कोट की ओर से सीबी जाच के संबंद में दिये गए आदेश को पढ़ा गया है आपको नहीं लगता कि ह हमारा आदेश संबंद्धता मामले में आड़े आ रहा है अकर इन्युवर्स्टी को मानिता की अनुवती दी गई तो फिर सीबी जाच का क्या होगा क्या किया जाएगा कोट ने पूछा कि क्या सीबी जाच और मानिता साथ साथ चल सकती है एक तरफ काउंसिल इनिवस्टी को मानिता दे रहा है तो दूसरी तरफ मद्धिपदेश नर्सिस काउंसिल ने कोट को बताया कि उसके पास कॉलेजों से जुड़ा दस्तावेज ही नहीं है आप ये बताएं कि ऐसा क्यों हो रहा है अब आप सूचे ये टिपणी कोट की है और कोट ये कह रहा है कि कैसे कैसे लोग सरकार चला रहे है ये मद्धिपदेश की सरकार को आइना है जो गौलियर के हाई कोट ने दिखा रहा है यानि कि उम्मीद लोगों को कोट से सरकार से नहीं और रास्ता भी कोट ही दिखा रहा है और आयना भी कोट ही दिखा लाए आगे बढ़ते हैं A Esther Krism, एक और मामला जिस पर हाई कोट ने आईना सरकार को दिखा लेकर है जस्टिस रोहितार्या और जस्टिस सत्तिंद्र कुमार सिंग की बैंच नहीं बुद्वार को हुई सुनवाई में भिंड के खनिच अधिकारी और डिप्टी डारेक्टर को अवमानना का दोशी करार देते हुए पूछा कि क्यों ना आपको सजा दी जाए आप दोनों भ्रस्ट अधिकारी हैं चुकि इनके हातों में ग्रीस नहीं लगा है इसलिए ये कोट की आधिशों का पालन नहीं कर रहे है हम देखते हैं कि मुरेना के पास चम्मन नदी के किनारे रोज सुबह सुबह पाँच से आठ बजे तक ट्रेक्टरों की लंबी लंबी लाइने रगी जानी है कोई पूछने वाला नहीं है कोई निगरानी करने वाला नहीं है कोई अबैद उत्खनन रोकने वाला नहीं है ये रेत कहां से ला रहे है कोट ने सुनवाई के दौरान अतरिक्त महादिवक्ता अंकुर मोदी से पूछा कि चीप जस्टिस के 14 मार्च 2023 के आदेश का पालन क्यों नहीं किया गया कोट ने जब उनसे पूछा कि ETP जारी क्यों नहीं की तो वे संतोष जनक जवाब नहीं दे पाए कोट ने का कि तुम मादेश का पालन इसलिए नहीं कर रहे हो क्योंकि तुम्हारी सेवा पूजा नहीं हो पाई है कोट में मौजूद डिप्टी डारेक्टर संतोष पटेल जब सही तरीके से जवाब नहीं दे सके तो हाई कोट ने कहा कि ये आदतन बदमाश हैं किसके बारे में सरकारी अधिकारी और कर्मचारियों के क्या ये आदतन बदमाश हैं कोट ने दोनों को अबमानना का दोशी ठराया और ये पूछा कि क्यों ना आपको अबमानना की सजा दी जाए दरसल भिंड निवासी रभी मोहन तरवेदी ने याचे का दायर करते हुए एक लाग चौनानवे हजार क्यूबिक मीटर रेट के संबंद में इटीबी जारी करने और रेट की सुपूर्ट की देने की गुहार लगाई थी जिस पे जनाम टालम टोली करते रहे जिस पे जाच हुई मामला कोट में गया कोट ने तमाम तत्यों के आधार पर पाया कि अगर आपको नहीं मिला सेवा पानी जिसका जिक्र कोट कर रहा है तो आप पेंडिंग कर रहे हैं आप कोट के आदिशों को भी नहीं मानने आप सोचिए कि यह अधिकारी और कर्मचारी कितने मठर हो गए है यानि कि अधालत के संकेत साप साप है कि अधिकारी कर्मचारियों में किस अत्तक ब्रस्टाचार है कि वो कोट के आदेशों को भी नहीं मानने है और यही बात संग और संगठन और सरकार की बैठोक में हो रही है यानि जब बीजेपी चुनाव की तयारी करने जा रही है वहाँ पर भी ये बात हो रही है वहाँ पर भी नेता और तमाम कारिकरता इस बात का दिक्र कर रहे है कि जो मिशीनरी है सरकारी उसमें ब्रस्टाचार ब्याप्त है बिना पैसे लिए कोई काम नहीं होता है दो तरीकी बानगी साफ तोर कर आपको दिखाई देती है लेकिन क्या अदालत के इस आदिश के बाद चीजें बदलेंगी कहें नहीं सकते हैं तब जबकि प्रदेश के बादना तो छोड़िये यहां पर कोट कह रहा है तब भी नहीं सुना जा रहा और कोट कहता है कि आपकी सेवा पानी हुई नहीं आपके हातों में ग्रीस नहीं लगा इसलिए आपने ऐसा किया है वाकई यह सरकार के लिए और सरकार की कारप डाली के लिए आईना है जो अद हालत भी तमाम चीजों को देखते हुए सक्त हो रहा है और उसी लिहाद से फैसले भी दे रहा है